दोस्तों, बिजली का झटका यानी इलेक्ट्रिक शॉक कहीं भी लग सकता है। करंट भले ही हल्का फुल्का हो, लेकिन इसका असर आपके शरीर व हृदय गति पर ज़रूर पड़ता है। इलेक्ट्रिक शॉक लगने पर करंट के शरीर के माध्यम से गुजरने पर कार्डियक अरेस्ट यानी हृदय गति रुकने का खतरा हो सकता है। कई बार करंट लगने से जलना और छाले हो सकते हैं। हालांकि तेज करंट लगने से दिल और दिमाग पर असर पड़ सकता है। इसलिए कई मामलों में इलेक्ट्रिक करंट लगने के बाद तुरंत से करें ये उपाय। अगर आपके सामने किसी व्यक्ति को करंट लगा है तो उसे छू कर बचाने की कोशिश ना करें, क्योंकि उस वक्त लोगों का ब्रेन काम नहीं करता और उसे छू कर बचाने की कोशिश करते हैं। ऐसे में आप भी करंट की चपेट में आ सकते हैं। इसके लिए किसी लकड़ी या वस्तु का प्रयोग करें, इससे आपको करंट नहीं लगेगा। इससे पहले कि आप मदद के लिए आगे जाएं, ये सुनिश्चित कर लें कि आसपास ऐसी चीज़ें तो नहीं है जिसमें करंट हो। व्यक्ति को करंट लगने वाली चीज़ से अलग करने की कोशिश करें। इसके लिए पावर ऑफ कर दें या डिवाइस को अलग निकाल दें। व्यक्ति को अलग करने के बाद उसे रिकवरी पोजीशन में लिटा दें। इस पोजीशन में व्यक्ति किसी एक करवट में होता है और उसका एक हाथ सिर के नीचे और दूसरा आगे की तरफ होता है और उसका एक पैर सीधा होता है और दूसरा मुड़ा हुआ होता है। इसके बाद उसे ठोंठी उठाकर जांच करें कि वो सांस ले रहा है या नहीं। अगर व्यक्ति सांस ले रहा है और थोड़ा जल गया है तो उसे पानी से धो लें। व्यक्ति को कभी भी कंबल से न लिपटें। अगर ब्लीडिंग हो रहा है तो ब्लड रोकने के लिए उस जगह को एक साफ और सूखे कपड़े से बांध दें। अगर आपको व्यक्ति के सांस लेने, खांसने या किसी भी तरह की गतिविधि का कोई संकेत नहीं मिल रहा है तो आप सीपीआर शुरू करें। इस प्राथमिक चिकित्सा से किसी भी होश या मूर्छित व्यक्ति के दिल और फेफड़ों को पुनः होश में लाया जाता है। अगर व्यक्ति सांस ले रहा है तो कभी भी सीपीआर ना करें। ध्यान रहे कि करंट लगने वाले व्यक्ति को तुरंत मेडिकल ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है, भले व्यक्ति घटना के बाद पूरी तरह से ठीक लग रहा हो।